जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी को KP study point YouTube channel पर। तो आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं November 2021 के तीन बड़ी भर्ती के बारे में, यानी कि इस मंथ में जो आपका Vacancy आने वाला है उस Vacancy के बारे में बात करेंगे। तो फर्स्ट हमारा जो Vacancy है वह BSF के तरफ से है, इसके बाद Army BRO के तरफ से है और Delhi Police के तरफ से है। और आप सभी को बता दें कि इन तीनों Vacancy के लिए शॉर्ट नोटिस आ चुका है जो आज की इस वीडियो में आपको दिखाने वाले हैं। तो अगर आप भी BSF या Army BRO या Delhi Police भर्ती में ज्वाइन होना चाहते हैं तो वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। तो दोस्तों सबसे पहले आप सभी को बता देते हैं Army BRO Gref भर्ती के बारे में, यानी कि बीआरओ के तरफ से बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के तरफ से तीन सौ चौवन पोस्ट पर आपका Vacancy होने वाला है और इसका शॉर्ट नोटिफिकेशन भी आ चुका है जो आज की इस वीडियो में आपको दिखाएंगे। साथ ही साथ आप सभी को बता दें कि इस Vacancy के अंतर्गत जो आपका पोस्ट रहने वाला है मल्टी स्किल्ड वर्कर पेंटर के लिए, इसके अलावा multi skilled worker mess waiter के लिए, व्हीकल मैकेनिक के लिए और ड्राइवर मैकेनिकल ट्रांसपोर्ट के लिए आपका Vacancy रहेगा। और इसमें जो आप पोस्ट वाइज Vacancy यहाँ पर देख सकते हैं, जिसमें मल्टी स्किल्ड वर्कर पेंटर की जो है तैंतीस पोस्ट है और व्हीकल मैकेनिक की सबसे ज़्यादा आपको इसमें पोस्ट देखने को मिलेगा और टोटल जो है तीन सौ चौवन पोस्ट है। इसमें बात करें who can apply, तो ऑल इंडिया कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं और केवल मेल कैंडिडेट ही इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, फीमेल कैंडिडेट के लिए ये नहीं है। इसकी अप्लाई मोड ऑनलाइन है और job location and exam centre इसका ऑल ओवर इंडिया है। अप्लीकेशन फी आपका जनरल ओबीसी के लिए सौ रुपया रहेगा, एससी एसटी फीमेल के लिए जीरो रुपया आपका रहने वाला है। इसके बाद इसका पे स्केल इक्कीस हज़ार सात सौ से आपका शुरू होगा। और एज लिमिट की बात करें तो एज लिमिट आप सभी को बता दें अठारह से पच्चीस बरस के बीच रहेगा। और इसका जो एज काउंट होगा, इसके लास्ट डेट जो फॉर्म अप्लाई होगा, फॉर्म अप्लाई के लास्ट डेट के अकॉर्डिंग आपका एज काउंट होने वाला है। एस सी एस टी को पाँच बरस का छूट और ओबीसी को तीन बरस का छूट देखने को मिलेगा। हाइट आपका एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर रहेगा और चेस्ट अस्सी से पचासी सेंटीमीटर। और जो स्टूडेंट नॉर्थ ईस्ट स्टेट से आते हैं उनके लिए एक सौ बासठ पॉइंट फाइव सेंटीमीटर हाइट रहेगा और एसटी कैंडिडेट के लिए ऑल ओवर इंडिया से एक सौ साठ सेंटीमीटर। यहाँ पे रनिंग टेस्ट की बात करें तो एक पॉइंट छः किलोमीटर छः मिनट तीस सेकेंड में आपसे लिया जाएगा। और अलग अलग पोस्ट की अलग अलग क्वालिफिकेशन है, जैसे कि मल्टी स्किल्ड वर्कर के लिए टेंथ पास होना चाहिए और साथ ही साथ जो है इंडस्ट्रियल यानी कि आईटीआई का जो सर्टिफिकेट है पेंटर फील्ड में होना चाहिए। इसके अलावा आप सभी को बता दें कि मेस वेटर के लिए टेंथ पास है तो आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। व्हीकल मैकेनिक के लिए टेंथ पास होना चाहिए और साथ ही साथ जो है आईटीआई का जो है आपके पास व्हीकल मैकेनिक, डीजल मैकेनिक या हीट इंजन मैकेनिक या ट्रैक्टर मैकेनिक में जो है इनमें से कोई भी अगर ट्रेड का सर्टिफिकेट है तो आप इसके लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और ड्राइवर पोस्ट के लिए टेंथ पास और साथ ही साथ जो है आपका ड्राइविंग लाइसेंस भी मांगा गया है।
अब यहाँ पे बात करते हैं इस वैकेंसी की फॉर्म अप्लाई के बारे में। तो आप सभी को बता दें कि अभी केवल शॉर्ट इसका नोटिस आया है, फुल नोटिफिकेशन नहीं आया है। लेकिन आने वाला जो एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर है, यानी कि इसी मंथ में November 2021 में, आज आप सभी को पता है कि 12 नवंबर है, तो आने वाला जो एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर है उसमें जो है आपको इसका फुल नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। और इसका जो है आप सभी नोटिफिकेशन यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, इसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। इसका शॉर्ट नोटिफिकेशन आप सभी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं, ये इसका शॉर्ट नोटिफिकेशन है जिसमें बताया गया था कि वैकेंसी जो है इसका बहुत जल्द आपको देखने को मिलेगा। तो I hope आप सभी समझ गए होंगे। और इस यह वैकेंसी जो है काफ़ी अच्छा वैकेंसी है, आप सभी इसका फॉर्म अप्लाई जरूर कीजिएगा अगर आप सभी Army BRO भर्ती में जाना चाहते हैं तो। इसके बाद जो हमारी सेकेंड नंबर की वैकेंसी है वह है BSF ग्रुप सी के लिए, जिसमें बहत्तर पोस्ट पर आपका टोटल वैकेंसी जारी किया गया है। और इसमें पोस्ट नेम की बात करें तो ASI, head constable carpenter, head constable plumber, इसके अलावा कांस्टेबल की वैकेंसी है, जनरेटर ऑपरेटर है, जनरेटर मैकेनिक है, लाइनमैन की है, यानी कि वेरियस पोस्ट पर आपका वैकेंसी जो है जारी किया गया है। इसके बाद यहाँ पे बात करें आपका टोटल पोस्ट की, तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि बहत्तर जो है इसमें टोटल पोस्ट है। और हु कैन अप्लाई, तो all India candidate male female दोनों के लिए है। इसका फॉर्म ऑनलाइन मोड से आपका अप्लाई होगा। Job location and exam centre इसका ऑल ओवर इंडिया है। और एप्लीकेशन फ़ी आपका सौ रुपया है S C S T general O B C के लिए, और S C S T female के लिए एक भी रुपया इसमें नहीं लगेगा। यहाँ पे बात करें वैकेंसी की एज लिमिट की, तो 18 से 25 बरस के बीच है। और इसका भी एज जो है लास्ट डेट के अकॉर्डिंग आपका काउंट किया जाएगा। एस सी एस टी को पाँच बरस का छूट और ओबीसी को तीन बरस का छूट देखने को मिलेगा। हाइट एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर और चेस्ट 80 से पचासी सेंटीमीटर। और अगर आप सभी नॉर्थ ईस्ट के जो ये सभी स्टेट है यहाँ से बिलोंग करते हैं तो एक सौ बासठ पॉइंट फाइव सेंटीमीटर और एसटी के लिए 160 सेंटीमीटर रहेगा। अब यहाँ पे बात करते हैं इस वैकेंसी की क्वालिफिकेशन के बारे में, तो एएसआई की जो पोस्ट है इसमें टेंथ पास होना चाहिए और साथ ही साथ diploma course in draftsman from industrial training institute, यानी कि आईटीआई का जो है आपका इस फील्ड में जो है आपका पास सर्टिफिकेट भी होना चाहिए, यानी कि ड्राफ्टमैन में। और यहाँ पे डिजायरेबल में सिविल इंजीनियरिंग भी मांगा गया है, डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग। तो ये सभी जो है क्वालिफिकेशन रखा गया है। हेड कांस्टेबल कारपेंटर की बात करें तो टेंथ पास होना चाहिए और साथ ही साथ इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट का जो सर्टिफिकेट है कारपेंटर फील्ड में होना चाहिए और थ्री ईयर एक्सपीरियंस भी इस फील्ड में आपके पास होना चाहिए। इसके बाद यहाँ पे आप सभी देखेंगे जो प्लम्बर का वैकेंसी है इसमें भी टेंथ पास और साथ ही साथ आईटीआई जो है इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट का सर्टिफिकेट और थ्री या, या इसके अलावा जो है थ्री ईयर का एक्सपीरियंस है इस ट्रेड में, तो आप सभी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद कांस्टेबल स्वेरमैन की जो वैकेंसी है इसमें टेंथ पास मांगा गया है और यहाँ पे देखेंगे कि इस फील्ड में जो है एक्सपीरियंस मांगा गया है, कोई सर्टिफिकेट की तो ज़रूरत नहीं है लेकिन एक्सपीरियंस जो है होना चाहिए।
अब यहाँ पे बात करें जनरेटर ऑपरेटर के लिए तो टेंथ पास होना चाहिए और इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट जो है इलेक्ट्रीशियन या वायरमैन या डीजल मोटर मैकेनिक का जो है सर्टिफिकेट है तो आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे थ्री इयर्स का एक्सपीरियंस भी मांगा गया है। कांस्टेबल जनरेटर मैकेनिक के लिए भी सेम है, टेंथ पास, और इस फील्ड में जो है आपके पास आईटीआई का सर्टिफिकेट होना चाहिए। डीजल मोटर मैकेनिक जो है आपका इस फील्ड में आपके पास आईटीआई का सर्टिफिकेट, यानी कि आपको बताएं ये जो है टेंथ पास और साथ ही साथ आईटीआई का भी इसमें सर्टिफिकेट मांगा गया है इस ट्रेड से रिलेटेड। इसके बाद लाइनमैन के लिए टेंथ पास है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, इसमें किसी भी प्रकार के जो है आपसे आईटीआई का सर्टिफिकेट नहीं मांगा गया है। यहाँ पे बात करें इस वैकेंसी की तो ये भी वैकेंसी आपका जो है आने वाला है इसी मंथ में, और इसका जो है नोटिफिकेशन आप सभी स्क्रीन पर देख सकते हैं जो कि BSF के तरफ से जारी किया गया था कुछ दिन पहले, यानी कि आज से दो सप्ताह पहले, और बताया गया था कि ये वैकेंसी बहुत जल्द आपको देखने को मिलेगा, यह एक Upcoming Vacancy है। तो इसकी संभावना है इस भी वैकेंसी की आने वाले जो एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर है इस मंथ में, जो रोजगार समाचार पत्र है उसमें जो है आपको इसका नोटिफिकेशन देखने को मिल सकता है। और इसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, आप सभी जो है ऑनलाइन सरकारी जॉब डॉट कॉम इस वेबसाइट पर आकर भी चेक कर सकते हैं और इसका लिंक डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन में है, आप सभी जाकर वहां से इसका नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहले आप सभी को Byjus Exam Prep ऐप के बारे में बता देते हैं, जो कि इंडिया का नंबर वन एजुकेशनल प्लेटफॉर्म है। अगर आप सभी किसी भी डिफेंस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो Byjus Exam Prep ऐप के द्वारा कर सकते हैं। यहाँ पर आप सभी को बता दें कि इंडिया के नंबर वन जो डिफेंस एग्जाम के टीचर है उनके द्वारा जो है क्लास कराया जाता है। और यहाँ पे जो है आप सभी के लिए बैच जो है C A P F two thousand twenty two के लिए जो फाउंडेशन कोर्स है यह जो है ग्यारह अक्टूबर से शुरू हो चुका है। इसके अलावा आप सभी को बता दें कि C D S one two thousand twenty two के लिए जो है आपका क्लास चौबीस अक्टूबर से शुरू हो चुका है। और इसके अलावा आप सभी को बता दें कि एफ कैट वन 2022 के लिए जो है आपका क्लास 18 अक्टूबर से शुरू किया गया है। और यहाँ पे आपका एस एस बी इंटरव्यू 17 अक्टूबर से शुरू कर दिया गया है। तो अगर आप सभी इनमें से किसी भी डिफेंस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो Byjus Exam Prep ऐप के द्वारा कर सकते हैं। और यहाँ पे आप सभी देखेंगे सब्सक्रिप्शन का जो है आपका प्लान दिया गया है। अगर आप बारह मंथ के लिए लेते हैं तो नौ हज़ार रुपया लगेगा, लेकिन न्यू टेन आप सभी अगर कूपन कोड यूज करते हैं तो आपको आठ हज़ार सौ रुपया में मिल जाएगा, यानी कि टेन परसेंट आपको डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, आप सभी जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। इसके बाद जो हमारी नेक्स्ट वैकेंसी है वह है Delhi Police के तरफ से, यहाँ पर देख सकते हैं। और इस नोटिफिकेशन को मैंने आप सभी को पहले भी बताए थे, जिसमें आपको Delhi Police के अंतर्गत जितने भी वैकेंसी खाली है उसके बारे में बताया गया था। हेड कांस्टेबल के अंतर्गत जो है तीन हज़ार सात सौ उनहत्तर पोस्ट अभी खाली है, कांस्टेबल के अंतर्गत जो है नौ हज़ार तीन सौ दस और टोटल जो है तेरह हज़ार उनासी जो है पोस्ट Delhi Police के अंतर्गत अभी जो है वैकेंट है। और यहाँ पे आप सभी देखेंगे बताया गया था कि head constable assistant wireless operator का जो सात सौ अंठावन पोस्ट पर भर्ती है, यह जो है आप सभी यहाँ पर देखेंगे कि यहाँ पे बताया गया था कि जो इसका एडवर्टाइजमेंट है एसएससी के द्वारा the month of November tentative, यानी कि November Month में बताया गया था कि इसका नोटिफिकेशन जो है आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं ये Delhi Police के तरफ से ही नोटिफिकेशन आया था और यहाँ पे बताया गया है कि एसएससी जो है इसके लिए November Month में नोटिफिकेशन जारी करेगा। हालांकि यहाँ पे टेंटेटिव डेट बताया गया था, कंफर्म डेट नहीं। तो ये जो है संभावना है कि आ सकता है head constable assistant wireless operator post पर Delhi Police के अंतर्गत भर्ती, जो कि Delhi Police के तरफ से ही बताया गया है। और इसके अलावा भी काफ़ी सारे पोस्ट पर Delhi Police के अंतर्गत आपका Vacancy आने वाला है। लेकिन इस मंथ में जो है आपका head constable assistant wireless operator post पर जो है Vacancy आपको देखने को मिलेगा। तो दोस्तों यही तीनों Vacancy जो है आपका इस मंथ में जो है देखने को मिल सकता है। लास्ट वीक तक जो है सभी का आपका Vacancy आ जाएगा। हालांकि जो दो Vacancy आपको बताए हैं बीआरओ और BSF का, ये Vacancy जो है आने वाला एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में आपको देखने को मिलेगा। और ये जो Vacancy है आपको इस मंथ के लास्ट वीक तक देखने को मिल सकता है। कन्फर्म तो नहीं है, लेकिन एसएससी के तरफ से यानी कि Delhi Police के तरफ से बताया गया है कि एसएससी जो है अपने ऑफिशियली वेबसाइट पर इस भर्ती का जो है नोटिफिकेशन जारी करेगा इसी महीना में। तो दोस्तों कोई भी सवाल हो कमेंट सेक्शन में बताइए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।